हेलो गाईज मेरा नाम है रवी एश्टडी गुलो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बात करूँगा कि एक ऐसे इंसान के बारे में जो लोगों की दिमाग में घुज जाता था लोगों की दिमाग को नियंतर कर लेता था आप बोलेंगे ये सब बाते अफवा हैं नहीं दोस्तों ये बाते सच है खुद महात्मा गांधियों और अलबर्ट आइंस्टाइन इस्टैलीन ठीक है और खुद एडॉल्फ हिटलर जैसे लोग उससे मिले हैं और ये बात उन्होंने जान के बहुत ही आश्यर हुए है आईए हम जानते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं ये वाल्फ मेसिंग है इनका चेहरा देख रहे हैं इनका पूरा नाम होता है वाल्फ गरियों विच करके होता है शुरू में वाल्फ मेसिंग इनका नाम कैसे पढ़ता है हम आगे जानेंगे पोलायम मिन का जन्म होता है इनके जो पिताजी होते हैं बहुत ज़्यादा अच्छे पैसे नहीं कमा रहे होते हैं बहुत धर में गरीबी होती है बहुत ज़्यादा तकलीफे होती है इनके पिताजी जो होते हैं वाल्व मेसिंग को बहुत ज़्यादा परसान भी करते हैं, खाने पीने के बहुत दिक्कत होती है, पढ़ने के बहुत दिक्कत होती है, दीरे दीरे वो बड़ा होता है, उसके बाद क्या होता है, एक दिन इनके पिताज उसको बहुत मारते हैं, बहुत पीटते हैं, यह बाद कुलूंगा कहां पर जर्मनी JMें जर्मनी अच्छा वल्य होता है वह कुछ कर सकता है और अच्छी जिद्गी है तीटी की आवास पहर की आवास सुनते हुए यह डर जाता है इसकी और यह थोगता है तो फीर इसको थोड़ा सा मुखा काज देने के बाद आपका मिलता है इतना डारा हुए तो इसकी धळगन बढ़ जाती है और यह क्या करता है प्रें में बोलता है यह खाली कागज देता है और ऊक्त देने के बाद रित है कि यह तूर रहे से हुए कि आगता है टीटी क्या करता है उस कागज को देखता है जैसे उस कागज को देखता है वो देखता है कि उसमें तो टिकेट है और टीटी उसको बोलता है कि तुम फालतु का डर रहे हो क्यों तुम डर रहे है जब तुम्हारा टिकेट तुम्हारे पास है बाहर लिखलो उपर आता है वो लोगना टीकर वो अपस चला जाता है और फिर वो जो वाल में सिंग देखता है कि कागज तो खाली है उस वक्त उसको एसास होता है कि वो कुछ भी कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है किसी की दिमाग को भी अपने बस में कर सकता है यह यह उसको एसास हो जाता है पहली बार उसक चलता है वह क्या करता है वह क्या करता है कि लोगों को उनके भविश के बारे चीज़ बताने लगता है पहले तो कुछ लोगों की मज़द करता है तुकि दिरे दिरे वह famous होने लगता है शाधी हो एक सब आब थाइगी ऐसी करता रहता है, जैसा कि आपने देखा भीयों का, यहां भी बहुत लोग करती है, लेकिन इसकी भविस्वाणी बहुती सखीक होती थी, यह जो मोलता था, वही होता था, किसी की दिमाग को कंट्रोल कर लेता था, कहीं कहीं जादू दिखाने लगता था, कुछ भी करने खाता है, कि सभाब बैठी होती है, इससे सवाल पुछा जाता है कि उस टाइम जैसा कि नियूज मतलब महाल भूरा बन रहा था, यूद्ध होने भी लगे ते महाल बना था, यूद्ध होगा, यह सब उसी वक्ति, मतलब एक भविस्वाणी करता है, कि अगर जर्मनी ने रस पघर बाते हिए हो जाना तो लाजमी था कि इस बातों का फैलना, हिलर के बात पता चलती है, हिटलर को सहता है कि एक काम करो जो वॉल्ट मिसिंग को मारे गा, उसका सर काट के मुझे देगा उसको मैं 2,0,000 अब यह इप आप उसको लगता है, अब उसको मारा मारा मतलब अब तो मारा जाएगा अब वो क्या करता है भाग जाने की कोसिस करता है वो भागता रहता है भागता रहता है लेकिन क्या होता है कुछ पुलिस वाले क्या करते हैं जो जर्मन पुलिस होते हैं उसको पकड़ लेते हैं और उसको जेल में ले जाके में बंद कर देते हैं अब आप मिसिंग क्या है अफ उसको यह पता था कि ये सम मुझे क्या करेंगे एक अफ उसको बच सब्सक्राइब अरदों फिर वो क्या किसा पुलिस वाला दर्वाजा खोलता है अब वाल्फ मिसिंग क्या होता है वहां से बाहर चला जाता है कोई जर्मन से पकड़ नहीं पाता है दोस्तों यह कहानी सच है यह 100% कहानी सच है इन पर बायोग्राफी भी लिगी गई है और खुद महात्मा गांधी अल अधर्म कॉसियर में चला जाते हैं वहां पर रौण कारोबार करने लगता है लेकिन जो इस्टैलीन होते हैं इनको जसे बहुत ही ज़्यादा वह होता है आश्यर होता है कि वाल्फ मेंसिंग जैसा इंसान जो भवी से वारें बताता है जो लोगों की दिमाग को रुर कर ले परदा उठने से पहले उसको पकड़ लेती है और घुस अला करते जो वॉर्प मिसिंग को क्या किया है रसीयन आर्मी ने पकड़ लिया उच ताइम यह सब्सेर होता था अब जो होता है इनको लेकर जाया जाता यसान के पाफ जैसे चलीं केपzen K State पूछتे है कि स्टेव in इतना हो वो चैलेंज तुम करके दिखाओ तब मैं मान जाओं कि हाँ तुम सही हो अगर यह चीज़ सही हो जाती है तो मैं तुमको बहुत सारी नाम दूंगा अब क्या होता है कि जो स्टैलीन होते हैं उसके सामें सर्थ रखते हैं वाग में सिंग कि यहां का जो सेंट्रल बै खीच है मैं जाओंगा और में वहां से पैसे लेके आँंगा। होट मैं सिंग्स नील गाँ झालगल की आंपको छोड़ पिएं इस टेलिंग को देते हैं, इस टेलिंग सॉग्ड, इस टेलिंग परसान हो जाते हैं, अरी ये कैसा हुआ, क्योंकि ये क्या थे रिजिनल थी इंसानी, क्या मेरिजम मानते थे, अब ऐसी चीज़े जो सारी धानाओं को खतम कर दे, जिसमें इनकी सोच की नीव ठीकी है, वो खत कागज उसको सही दिया होगा, तो कागज उसके पास होगा, तो वह में सिंग जाता है, जो वहाँ पर मेनेजर होता है, अब बोलता है, बहिए मेरा कागज देदीजिए, एक लाग रुपए का, अब वो इंसान कागज देखने लगता है, कागज तो मिलता ही नहीं है, खाली तो इतना परसान हो जाता है। इसको लगता है अब तो मजेल में चला जाओँगा नौखा धड़ी में। फिर क्या होता जब श्टैली की बात पता चलती है कि वहां तो की कागज ही नहीं है। खाली कागज है श्टैली फिर एकदम आशियर हो जाते हैं। इस्टेलीन भी भरुसा नहीं है, इसा कैसे हो सकता है? इस्टेलीन भी भरुशा नहीं करते हैं, एतना बड़ा थानज ऐसा, इसे कैसे भरुशा करें. वो बोलते हैं, एक काम करो, कि मैं एक तुम्हें चैलेंज और देता हूँ, अगर तुमने ये कर दिया तो मैं मान जाओंगा, हाँ तुम सच में बहुत बड़े वो जादूगर हो, बना सच में किसी भी इंसान के अंदर तुम जा सकते हो, उनके माइंड को क्या कर सकते हो, वहां पर कई सव कमरे थे, उस कमरे में सारी कमरी एक जैसे बने, इस्टैलिन किस में सोएगा, किस में नहीं सोएगा, किसी को नहीं पता, मतलब हजारों हजारों सैनी चारों तरफ लगे हैं, एक परिंदा भी वहां पर नहीं जा सकता था, इतना कठीन पहरा था, और कमरे की बात खास बात यह थी दोस्तों उसी कमरे के अंदर आप कोई भी कमरा को दूसरे कमरे माँ जा सकते हैं वहां पे मतलब इस्टैलीन को जच पकड़ना बहुत ही मुस्किल था उपर से इतना जाता पहरा तो वॉलता है ठीक है मैं आपका ये चैलेंज असे करता हूं मैं आऊंग कि ऊड़ल्ट का या तो वोलते हैं वह मेंने आप जितने पहरे दार थे मैंने सब से आपी मैं बहिर्या हа। है चोगता कमांडिंग ओविसर पहां था तो बहल कोई मैं ऑब ये बात जिगेently पता चलती है इतनी ज़्याद हो उझार हो जाते हैं वो उसको कहते है कि मैं तु तुम पूरे रूस में कहीं भी रहो, कुछ भी करो, तुमको कोई नहीं रोकेगा. क्योंकि परसान और स्टैलीन फिर क्या करते हैं, अपने साइंटिस्ट और अपने जो कमांडर होते हैं, उनको बोलते हैं, कि इस इंसान का अध्यन करू. ये इंसान पर्माडू बम से भी जादा घातक हैं, क्योंकि पर्माडू बम क्या है, एक सेना जो गिराए किसी देश पे, लेकिन अगर इस इंसान की तागस हमको मिल गई, तो जो सेना हमारे पर्माडू बम गिराने वाली है, हम उसके धाना को चेंज कर देंगे, उसके अबीड होगा, ये जो धाना है, सबसे खतरनाक है, उसके बाद क्या होता है दोस्तों, कि वाल्प मिसिंग पूरे रसिया में घुमता है, उस टाइम पर ऐसे लोगों को कोई बचते नहीं थे, जो देश में घुमते थे, लेकि वाल्प मिसिंग ऐसा इंसान होता है, जो पू अब आप यहां पर दिख रहे होंगे, अलबर टाइंस्टाइन है, यहां पर वाल्प मिसिंग है, यहां पर वाल्प मिसिंग है, यह क्यू है? अलबर टाइंस्टाइन एक बार इनके मित्र थे, साइंटिस्ट एडिंग्टन, दोनों साथ में जा रहते हैं, सफर कर रहे थे, तो वहां पर एक मीटिंग होती है, मतलब वहां पर वाल्प मिसिंग से उनकी मुलागात होती है, अब क्या होता है कि यह सब उनके बारे बहु कैसे कर सकते हैं, तो वाल्प मिसिंग कैसे है, ठीक है, तो वाल्प मिसिंग बोलते हैं, एडिंग्टन बोलते हैं, जो मैं सोच रहा हूँ, आप करके दिखाओ, कि मैं क्या सोच रहा हूँ, कि मैं क्या सोच रहा हूँ, तो वाल्प मिसिंग क्या करते हैं, आइंस्टाइन की कि मुझ की बाल उखाड के रखें, यह बास उनके ही दोनों सौब हो जाते हैं, दोनों हसने लगते हैं, क्योंकि उनके पास इसका कोई प्रूफ नहीं कि कैसे काम करता है, बस यह चमतकार था, महात्मादानी खुद इनसे मिलते हैं, वाल मेसिंग से, और यह बोलते हैं, इंसा इनसान की छमता इतनी ज्यादा है, वो कुछ भी कर सकता है, वो वाल मेसिंग से बहुत ज्यादा इंप्रेस होते हैं, तो इस तरीके से एक इनसान जिसके पास इतनी ज्यादा सकती तो धाना को चेंज कर सके, इनसान की सोच को बदल सके, उसके थौट को चेंज कर सके, वो कfeitйना ह cotton ळोको इतना हिंस ईंफलेνस कर पाए कि वोगों इन की बात मानी लोगों इतना इंफलेंस कर पाए सही वे में चाहते तो लोग उनकी लिए जान देते हैं तो धाना की पावर ये होती है, मोटीवेशन की पावर ये होती है, विचार की पावर ये होती है, कि इनसान उससे कुछ भी कर सकता है, परमाडूबं से भी ज्यादा ये घातल होता है, तो ये थी एक रोचक कहानी वाल्फ मिसिंग के बारे में, अगर ये आपको अच्छा ताकि और भी लोगों के इसके बारे में पता चले, मिलते हैं नक्ष लिक्चर में, थैंक्यू, सो मच्च